हे गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxPro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड टैक्सेशन की। एंड कल एक रीसेंट नोटिफिकेशन आई थी सीबीडीटी की, जहां पर 4 न्यू कंडीशंस नोटिफाई की थी सीबीडीटी ने। अगर आप उसमें फॉलो करते हैं तो आपके लिए मैंडेटरी है ITR file करना। पहली कंडीशन थी बिजनेस के केस में 60 लाख की टर्नओवर, प्रोफेशनल के केस में 10 लाख की टर्नओवर, TDS की लिमिट थी नॉर्मल इंडिविजुअल के लिए 25,000 अगर आपका TDS deduct है, सीनियर सिटीजन के लिए 50,000 का TDS deduct है। एंड लास्ट कंडीशन थी अगर आपने अपने सेविंग बैंक अकाउंट्स के अंदर सभी सेविंग बैंक अकाउंट का एग्रीगेट जो है वो 50 लाख या उससे ज़्यादा है, तो इन चार कंडीशन में आपके लिए मैंडेटरी है ITR file करना। अगर आप इन चारों कंडीशन में फॉल करते हैं तो किस तरीके से आपको पोर्टल पर वो कंडीशन सेलेक्ट करनी है उसको जरा एक बार समझ लेते हैं। सो मैं ITR file कर रहा था। ITR से रिलेटेड कुछ अपडेट्स दे देता हूं गाइज आपको। ITR 2 और ITR 3, ITR 5, 6 बड़ी ITR की 10 से ज़्यादा मैं फ्री वीडियोस यूट्यूब पे डालने वाला हूं। प्रैक्टिकल केस स्टडीज आपके साथ डिस्कस करूंगा। शेयर मार्केट की ट्रांजैक्शंस हो गई, आपके सीनियर सिटीजन्स की ITRs हो गई, लैंड एंड बिल्डिंग अगर आपने सेल की है, कैपिटल गेन की ट्रांजैक्शन, सारी कैलकुलेशन डिस्कस करूंगा और साथ में ITR filing discuss करूंगा। तो मैं ITR 2 की ही वीडियो बना रहा था, ऑफलाइन यूटिलिटी में वो आ चुकी है। सो अगर अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर दो। और कोर्स के अंदर मैं 20 से ज़्यादा प्रैक्टिकल केस स्टडीज डालने वाला हूं इस ईयर। सो बहुत सारा कंटेंट ITR से रिलेटेड आपको मिलने वाला है हमारे चैनल FinTaxPro के ऊपर। जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक नहीं किया है। तो हम बात कर रहे थे वो चार कंडीशंस में अगर आप फॉलो करते हैं तो कैसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होता है। सो जब आप यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं reasons that why you are filing ITR, तो रीजंस के अंदर आपको ये मिलता है are you filing return as per clause number 4 of 7 provision to section 139(1)। So अगर आप उन चार कंडीशन में कहीं भी फॉल करते हैं तो यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, इस वाले फोर्थ वाले पॉइंट को आपको सेलेक्ट करना है, then continue करना है। अब ये ITR 2 बड़ी होती है, अगर आप ITR 1 4 file करेंगे तो इस तरीके का आपको इंटरफेस नहीं मिलेगा। आप सीधा जाओगे जनरल इन्फॉर्मेशन है, मैं जनरल इन्फॉर्मेशन में ध्यान से देखिएगा आप आपके में क्या चेंज आ जाएगा अगर आप वहां पर फाइल करेंगे। तो यहां पर नीचे देखिए आपसे पूछा जाता है, इधर देखिए ये आप क्यों ITR file करना चाहते हैं। तो यहां पर हमने येस किया था, देखिए तो यहां पर हमारा येस आ गया कि हम इस वाले क्लॉज के अंदर जो है अपनी ITR file कर रहे हैं। तो यहां पे अब आप किससे ऑप्शन पूछे जाएंगे कि कौन से क्लॉज के अंदर, कौन से पॉइंट के अंदर आप फॉल करते हैं। यहां से आपको सेलेक्ट करना है कि आपकी जो टोटल सेल्स है वो 60 लाख को एक्सीड कर गई है, आपकी ग्रॉस रिसीट प्रोफेशन की 10 लाख को एक्सीड कर गई है, या फिर थर्ड पॉइंट आपका TDS TCS जो 25,000 से ज़्यादा का है, और लास्ट पॉइंट जो है आपका जो डिपॉजिट है सेविंग बैंक अकाउंट के अंदर वो 50 लाख को क्रॉस हो चुका है। सो अगर आप किसी में भी फॉल करते हैं तो यहां से आपको सेलेक्ट करना है वो वाला पॉइंट, और उसके बाद आपको यहाँ अमाउंट देनी है कि कितना आपका है। अगर आपने यहाँ पे सेलेक्ट किया सेविंग बैंक अकाउंट, तो सेविंग बैंक अकाउंट में कितना डिपॉजिट किया आपने वो पैसा आपको यहाँ पर शो करना है। अगर आपने यहाँ सेलेक्ट किया कि TDS, तो यहाँ पर आपको शो करना है आपका TDS कितना डिडक्ट हुआ है। आपने यहाँ पर सेलेक्ट किया, मान लीजिए आप फॉल करते हैं टर्नओवर वाले पॉइंट में, सो सबसे फर्स्ट पॉइंट टर्नओवर आपको यहाँ देनी है कि कितनी आपकी टर्नओवर है। 60 लाख को अगर एक्सीड करती है तो कितनी टर्नओवर है आपकी, 70 लाख, 80 लाख, 90 लाख, वो अमाउंट यहाँ पे आपको देनी है। सेम प्रोफेशनल के केस में आपको जितनी ग्रॉस रिसीट्स हैं वो आपको यहाँ पर देनी पड़ेंगी। तो ये नए 4 पॉइंट्स यहाँ पर ऐड हुए हैं, इनको ध्यान रखिएगा ITR file करते टाइम। अगर आप या आपका क्लाइंट इन क्लॉजेज में फॉल करता है तो आपको इस तरीके से यहाँ पर येस करना है सबसे पहले तो इस पॉइंट को, और फिर यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन जो है वो सेलेक्ट करना है। गाइस अपडेट मैंने आपको दे दी है, ITR 2 की डिटेल वीडियो आपको आज या कल में ही मिल जाएगी। 10 से ज़्यादा केस स्टडीज़ मैं 1 से 2 हफ्ते के अंदर आपके साथ डिस्कस करूंगा, प्रैक्टिकल केस स्टडी यूट्यूब के ऊपर और कोर्सेज के अंदर भी आपको डिटेल 20 से 25 केस स्टडीज में ITR के डालने वाला हूं। बड़ी ITR की, छोटी ITR नहीं गिनता मैं, ITR 1 और 4 बहुत नॉर्मल होती है। बड़ी ITR की जब मैं बात कर रहा हूं तो 2, 3, 5 और 6, 7 भी मैं ट्राई करूंगा, ITR 7 भी मैं इंक्लूड कर दूं वो, लेकिन कोर्स के अंदर इंक्लूड होगी। सो ये गाइस कुछ अपडेट्स थी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। तो चलिए मिलते हैं आपको बहुत ही जल्दी मैं देने वाला हूं ITR 2 share market की ट्रांजैक्शंस के साथ में कैसे फाइल करनी है और long term capital gain, short term capital gain जो बिल्डिंग्स के ऊपर आपको होते हैं वो मैं आपको देने वाला हूं। ये दो टॉपिक्स आपको बहुत ही जल्दी हमारे चैनल पर मिलेंगे। Thank you so much guys for joining today session. Have a great time. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care.